नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel State Zob. दोस्तों अगर आप चैनल पर नए आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल पर graduate teacher and post graduate teacher का रिक्रूटमेंट होने वाला है। टोटल वैकेंसी एक हज़ार छः सौ तेरह दोस्तों, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए एक सौ इकतालीस पोस्ट है और ग्रेजुएट टीचर के लिए एक हज़ार चार सौ बहत्तर पोस्ट है, जिसमें स्ट्रीम होगा arts, science, Hindi and Sanskrit. दोस्तों एडवर्टाइजमेंट नंबर दो अलग अलग एडवर्टाइजमेंट है, दोनों का अलग अलग एडवर्टाइजमेंट नंबर है D E oblique B T S B T C oblique F one oblique section oblique two thousand twenty four oblique five और दूसरा है two thousand twenty four oblique seven. Salary मिलेगा दोस्तों आप लोगों को ग्रेजुएट टीचर को मिलेगा चौदह हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार बेसिक पे स्केल और ग्रेड पे मिलेगा आठ हज़ार सात सौ और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए बाईस हज़ार से लेकर सतानबे हज़ार और ग्रेड पे मिलेगा ग्यारह हज़ार आठ सौ के हिसाब से आपको वेतन क्रम मिलेगा। क्वालिफिकेशन दोस्तों ये है दोस्तों ग्रेजुएट टीचर का क्वालिफिकेशन, आप देख सकते हो। यह है पहला जो क्वालिफिकेशन है education graduate teacher arts and science, आप यहाँ पर देख लीजिएगा। स्ट्रीम वाइज आपको आर्ट्स के लिए B com, B A, B S C fifty percent mark के साथ और साथ में बी एड होना चाहिए। साइंस की मैटर में दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट टीचर साइंस के लिए graduation post graduate in science having recognise university fifty percent mark के साथ और बी एड देख लीजिएगा। As per the Assam secondary education amendment, ये जो असम गवर्नमेंट के एजुकेशनल रूल्स है वो आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट आता है दोस्तों हिंदी, ये देखिए लास्ट में हिंदी लिखा हुआ है, टीचर हिंदी। हिंदी के लिए दोस्तों यहाँ पर क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, प्रवीण कम रत्ना इन हिंदी फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ, फिफ्टी या फिर post graduation degree in arts with fifty percent mark के साथ, अथवा B A with fifty percent marks have a Hindi एक सब्जेक्ट होना चाहिए आपको बीए में और उसको फिफ्टी परसेंट मार्क्स पाना होगा, अथवा post graduate in arts with fifty percent mark और फिर B A with the one subject Hindi, जो कि आर्ट्स में अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कंप्लीट करोगे लेकिन आपको ग्रेजुएशन में एक सब्जेक्ट हिंदी में रहना चाहिए और उसका परसेंटेज फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। देख लीजिएगा दोस्तों क्वालिफिकेशन। संस्कृत हिंदी के लिए Shastri with fifty percent mark के साथ डिग्री में, और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री अथवा post graduate degree in arts, arts में यानी बीए में post graduate degree with fifty any recognise university, अथवा BA with fifty percent mark के साथ संस्कृत एक सब्जेक्ट होना चाहिए आपकी ग्रेजुएशन लेवल में। Post graduate degree in arts with marks in fifty percent marks, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री किए हो आर्ट्स से और संस्कृत में फिफ्टी परसेंट मार्क्स मिले हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों ये था ग्रेजुएट डिग्री का क्वालिफिकेशन। आप या तो पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री में, ये है दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री का qualification, academic and professional qualification. Post graduate अपने अपनी कॉन्सर्न सब्जेक्ट पर फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ और बीएड आपके पास होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पर ऑप्शनल ऑप्शन में दिए, first option, second option, third option दिया हुआ है। In addition second option the candidate shall to read the same subject as one of the subject in degree level. तीन number option, in addition to the academic and professional qualification the applicant must satisfy the following criteria. देखिए यहाँ पर जो क्राइटेरिया है आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा, एक दो क्राइटेरिया मैं पढ़ के देता हूँ, बाकी आप पढ़ लीजिएगा, वीडियो नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। दोस्तों in case Assamese medium in school, अगर आपने आसामीज मीडियम में स्कूल में पढ़ाई किया तो एप्लीकेंट को ट्वेल्व क्लास ट्वेल्व तक आसामीज लैंग्वेज किसी भी एक सब्जेक्ट में रहना चाहिए, अगर आपने आसामी लैंग्वेज में पढ़ाई किया है तो। और हैव डिप्लोमा, अगर आपने आसामीज लैंग्वेज में डिप्लोमा किए हो जो कि आसाम साहित्य सभा के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। इस तरह पर यहाँ पर सभी के लिए सेम कैटेगरी दे है। बंगाली मीडियम में अगर पढ़ाई किया तो बंगाली के लिए सेम कैटेगरी, अगर आपने हिंदी मीडियम से पढ़ाई किया हिंदी के लिए same pattern, Bodo medium college के लिए यहाँ पर भी सेम सेम पैटर्न दिया हुआ है। अलग अलग इंग्लिश मीडियम के लिए भी सेम एकदम दिया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा। दोस्तों एज लिमिट चाहिए ग्रेजुएट टीचर के लिए इक्कीस से लेकर thirty eight year, PGT teacher के लिए इक्कीस से लेकर फोर्टी ईयर। एज रिलैक्सेशन मिलेगा ओबीसी एमओबीसी को three year, S C S T को five year, ex serviceman two year और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को टेन ईयर का। कोई एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर नहीं बताया है दोस्तों, देख लीजिएगा आप लोग। स्टेट गवर्नमेंट जॉब है, job location Kokrajhar Assam. Selection process होगा टेट एग्जाम के थ्रू, मैं दिखा रहा हूँ।
ये है पीजीटी टीचर का selection process. Teacher eligibility test 140 mark का होगा, तो पेपर शेल भी 140 mark, pedagogy 50 mark, Assam GK 50 marks, general English 30 marks, general studies current affairs 10 marks, total 140 marks. दोस्तों यहाँ पर एनसीसी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, सी सर्टिफिकेट को 5 मार्क्स, बी सर्टिफिकेट को 3 मार्क्स मिलेगा एनसीसी कैटेगरी को। देख लीजिएगा यहाँ पर अलग अलग और क्या मार्क्स मिलेगा। ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर का ये जो क्राइटेरिया है ना एग्जाम का, एलिजिबिलिटी टेस्ट का, वो सेम ही है दोनों का। Apply mode online, online apply start हुआ है 16 फरवरी से। ऑनलाइन अप्लाई का last date second March 2024। Official site W W W dot education dot Bodoland dot gov dot in. दोस्तों अलग अलग दोनों ही नोटिफिकेशन के लिए आप लोग वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाइए, मैंने अलग अलग नोटिफिकेशन दोनों लिंक दे दिया और Apply Link भी दे दिया। आप लोग Apply Link क्लिक कर से अप्लाई कर सकते हो और नोटिफिकेशन आप देखना चाहते हो डिटेल्सली तो दोनों लिंक ओपन करके देख सकते हो। Best of luck friends, channel को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा।